Everyone, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Jamia Milia Islamia का एंट्रेंस एग्जामिनेशन का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं हम लोग यहाँ पे B.A Hons Islamic Studies का। सो, यहाँ पे B.A Hons Islamic Studies का सिलेबस मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी और स्ट्रैटेजी, क्वेश्चंस किस तरीके से अटेंड करने हैं आप लोगों को, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। यहाँ पे जो बेसिकली टाइम है ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे, आपको कितना टाइम मिलता है, कितने क्वेश्चंस होते हैं और किस तरीके से आप लोगों को आंसर्स करने हैं और क्या क्वेश्चंस होते हैं, यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। सो यहाँ पे 2021-22 का सिलेबस है, हर साल यही सिलेबस होता है। सो यहाँ पे जो है टाइम लिमिट आप देख रहे हैं कि टाइम लिमिट यहाँ पे डेढ़ घंटे का मिलता है आपको, 1 आवर एंड 30 मिनट्स का जो है वो टाइम मिलता है आपको। इसी में आपको एम सी क्यूज़ भी करने होते हैं और इसी में आपको रिटन एग्जामिनेशन जो होता है आपका 60 मार्क्स का, वो भी इन्हीं डेढ़ घंटे में आपको पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना होता है, सब्जेक्टिव भी एंड ऑब्जेक्टिव भी। सो, अलग से किसी चीज़ के लिए टाइम नहीं मिलेगा। यहाँ पे जो टोटल टाइम लिमिट होती है वो होती है 1 आवर एंड 30 मिनट्स की। इन्हीं डेढ़ घंटे में आपको सब्जेक्टिव भी करने हैं और ऑब्जेक्टिव भी करने हैं। सो, और यहाँ पे जो मार्क्स होते हैं टोटल वो कितने होते हैं, वो होते हैं 100 मार्क्स। तो 40 मार्क्स का जो होता है, ये मैंने जो क्वेश्चन पेपर सीरीज़ है उसमें भी आपको हर बार ये बताया है कि 40 मार्क्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो एमसीक्यू होते हैं। एमसीक्यू क्वेश्चंस जो होते हैं वो 40 मार्क्स के होते हैं एंड 60 मार्क्स के क्या होते हैं, 60 मार्क्स के जो होते हैं ये सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं। और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को आप डिवाइड किस तरीके से करते हैं, या तो इस तरीके से क्वेश्चन देते हैं कि 10 मार्क्स का एक क्वेश्चन दे देंगे तो टोटल 6 क्वेश्चंस होंगे, एक क्वेश्चन 10 मार्क्स का, या फिर ऐसा करते हैं कि 5 क्वेश्चंस होते हैं टोटल, एक क्वेश्चन 12 मार्क्स का। सो इस तरीके से क्वेश्चन पेपर जो होता है वो डिज़ाइन किया होता है। अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है टेस्ट के रिगार्डिंग वो यहाँ पे लिखी है कि किस तरीके से एंट्रेंस टेस्ट होगा, सिलेबस क्या है। बेसिकली ये सिलेबस की वीडियो है कि सिलेबस क्या होता है, तो यहाँ पे सिलेबस डिस्कस किया है कि the entrance test for BA honours, यहाँ पे बीए ऑनर्स की बात हुई है, मास्टर्स का सिलेबस नहीं है, बीए का है। So BA honours Islamic studies comprises of 2 parts, A and B carrying 100 marks. ये मैंने आपको ऊपर बताया, ये वही चीज़ लिखी है कि दो पार्ट्स होते हैं, part A and part B. Part A जो होता है वो होता है 40 मार्क्स का, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चंस का, एंड पार्ट बी जो होता है वो होता है 60 मार्क्स का, यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का। सो ये जो पॉइंट है ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। अब यहाँ पे जो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये नेक्स्ट पॉइंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Candidates obtaining less than 30% marks in the descriptive part for the entrance test wherever applicable will not be shortlisted for admission. तो जो कैंडिडेट्स हैं उनके अब 60 मार्क्स का जो है वो मैंने आपको बताया कि क्या होगा, सब्जेक्टिव पार्ट जो होगा वो 60 मार्क्स का होगा। अब इन 60 मार्क्स में से आपको थर्टी परसेंट मार्क्स जो हैं वो लाने ही हैं, मतलब थर्टी परसेंट मार्क्स जो हैं आपके होने ही चाहिए। थर्टी परसेंट, अब सिक्सटी का थर्टी परसेंट देखेंगे तो कितना हो जाता है, एटीन मार्क्स। सो एटीन मार्क्स जो हैं आपके आने ही चाहिए। सिक्सटी में से एटीन मार्क्स अगर आपके आएंगे सब्जेक्टिव में तभी आपका जो है नाम लिस्ट में आएगा, वेटिंग लिस्ट में भी। सो यहाँ पे जो है क्या, अगर इससे कम है आपके थर्ट एटीन से अगर कम है आपके, यानी कि सेवनटीन पॉइंट फाइव भी अगर आपके मार्क्स हैं तो आप जो हैं और अगर आपके ऑब्जेक्टिव में कितने हैं, आपके ऑब्जेक्टिव में फोर्टी में से थर्टी मार्क्स हैं, बट आपके सब्जेक्टिव में जो हैं सिक्सटी में से सेवनटीन पॉइंट फाइव भी अगर है, अगर आप पॉइंट फाइव से भी रह जाते हैं, एटीन पूरे नहीं बन रहे हैं, तो आपका जो है वो शॉर्टलिस्ट नहीं होगा नाम। सो इस चीज़ का ध्यान रखें कि सब्जेक्टिव पे बहुत अच्छे से कमेंट कमांड करनी है आप लोगों को, कि सब्जेक्टिव में बहुत अच्छे से अच्छे मार्क्स आप लोग कवर कर सकें, ताकि अगर ऑब्जेक्टिव आपका थोड़ा जो नेगेटिव मार्किंग की वजह से मार्क्स कट जाते हैं वो कवर हो जाए। सो सब्जेक्टिव जो है इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी क्वेश्चन कैसे आते हैं, नीचे वो क्वेश्चंस भी दिए हैं, टॉपिक्स दिए हैं और उन्हें आंसर किस तरीके से लिखना है, तो ये सारी चीज़ें भी मैं डिस्कस करूँगी आपके साथ। यहाँ पे जो है फिर अब थर्ड पॉइंट क्या है, यहाँ पे there will be negative marking of zero point two five marks. यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स की जो होती है वो क्या होती है, नेगेटिव मार्किंग होती है। यानी कि अगर आपका एक क्वेश्चन गलत है, ठीक है, वन मार्क का होगा एक क्वेश्चन जो होगा वो कितने मार्क का होगा, वन मार्क का होगा। फोर्टी क्वेश्चन होंगे। यहाँ पे एमसीक्यू की बात हो रही है, नेगेटिव मार्किंग जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यूज़ में होती है। सो यहाँ पे फोर्टी क्वेश्चन आते हैं। अब फोर्टी क्वेश्चंस जो होते हैं वो फोर्टी मार्क्स के होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन वो एक नंबर का। पर अगर आपका एक क्वेश्चन गलत है तो वहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी। अब नेगेटिव मार्किंग क्या होती है कि अगर आपका एक क्वेश्चन गलत है तो आपके वन मार्क नहीं कटेंगे, वन मार्क से ज़्यादा कटेंगे, वन पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपके कटेंगे एक क्वेश्चन गलत होने पे। सो यहाँ पे जो है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव यहाँ पे लिखा है कि नेगेटिव मार्किंग होगी हर एक गलत आंसर के लिए इन द ऑब्जेक्टिव टाइप और multiple choice questions in all programs of the university. So यहाँ पे है कि चाहे किसी भी प्रोग्राम के लिए आप दे रहे हैं एग्जामिनेशन तो वहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी जामिया में। So candidates obtaining less than fifteen percent marks in the objective type multiple choice questions will not be shortlisted for admission. तो यहाँ पे अब क्या है कि अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि सब्जेक्टिव में आपके कितने थर्टी परसेंट मार्क्स होने ही चाहिए। थर्टी परसेंट मार्क्स जो हैं आपके होंगे तभी आप लोग का नाम जो है वो शॉर्ट लिस्ट होगा। और ऑब्जेक्टिव में भी क्या है, आपके ऑब्जेक्टिव में भी फिफ्टीन परसेंट मार्क्स होने ही चाहिए तभी जाके आपका नाम जो है वो शॉर्ट लिस्ट होगा, वरना आपका जो है लिस्ट में नाम भी नहीं आएगा। दोनों चीज़ अगर आपका क्या है कि यहाँ पे आपके थर्टी परसेंट नहीं है, अब ऑब्जेक्ट जो सब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन है उसमें अगर आपका फोर्टी परसेंट है, फोर्टी परसेंट मार्क्स आपके टोटल बन रहे हैं सिक्सटी में से, बट आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं वहाँ पे अगर आपके सिर्फ टेन परसेंट बन रहे हैं या ट्वेल्व परसेंट बन रहे हैं या फोर्टीन परसेंट बन रहे हैं तब भी आपका नाम शॉर्टलिस्ट नहीं होगा। दोनों जो है, दोनों के जो यहाँ पे मेंशन किए गए हैं ये दोनों ही आपका वहाँ पे जब आप एलिजिबल तभी होंगे जब आपके थर्टी परसेंट मार्क्स होंगे सब्जेक्टिव में एंड फिफ्टीन परसेंट मार्क्स होंगे ऑब्जेक्टिव में। सो, यहाँ पे जो है ये दोनों ही परसेंटेज मेंशन की गई है कि दोनों में पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि सब्जेक्टिव में अच्छा कर लिया और ऑब्जेक्टिव में बिल्कुल ही टू या थ्री मार्क्स हैं तो आपका नाम शॉर्ट लिस्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। सो, यहाँ पे दोनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब यहाँ पे entrance test will be based on the topics given below. अब यहाँ पे जो टॉपिक्स दिए हैं इन टॉपिक्स के ऊपर जो है वो क्वेश्चंस आते हैं। सो, यहाँ पे जो फर्स्ट को जो टॉपिक है यहाँ पे दिया है Islam fundamental beliefs and practices. So fundamental beliefs and practices ये मैंने आपको बहुत डिटेल में कराया है Islamic History Series में, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। सो ये जो है वहाँ पे जो मैंने आपके साथ मेंशन किया है, जो मैंने आपको पढ़ाया है, वो एज it is पूरा आंसर आप वही याद करके लिख कर आ सकते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। सो, वहाँ पे अब इसी में से क्या होता है फंडामेंटल बिलीफ्स एंड प्रैक्टिसेस। अब इसी में से ये क्या आएगा, कितनी बार ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि सब्जेक्टिव में कि फंडामेंटल बिलीफ्स बताइए, या फिर अलग से आ जाएगा कभी फंडामेंटल बिलीफ्स का, या कभी फंडामेंटल प्रैक्टिसेस का अलग से आ जाएगा टेन मार्क्स में या ट्वेल्व मार्क्स में, या फिर कभी कभी क्या होता है कि फंडामेंटल बिलीफ्स में क्या होता है, तौहीद जो है फंडामेंटल बिलीफ में आता है, ये मैंने आपको बहुत डिटेल में कराया है। सो फंडामेंटल बिलीफ्स में क्या आता है, तौहीद। तो कितनी बार ऐसा होता है कि टेन मार्क्स का या ट्वेल्व मार्क्स का जो क्वेश्चन होता है वो सिर्फ इस एक टॉपिक पे आ जाता है, तौहीद पे। सो ये मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगी तौहीद पे, तो वो पूरा आप लोग लर्न कर लीजिएगा। पूरा जो मेरी Islamic History Series है वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं, वहाँ जो ये जितने भी टॉपिक्स हैं ये सारे मैंने कवर करवाए हैं और ये हर एक टॉपिक जो है बिल्कुल एज it is पूरा आंसर लिखा है वहाँ पे। आप लोग वैसे ही याद करके जो पूरी मेरी पीपीटीज़ हैं वही चीज़ें याद करके बिल्कुल जाके एग्ज़ाम में लिख सकते हैं, वो पूरे प्रॉपर नोट्स हैं। सो, यहाँ पे जो है आप लोगों का जो फर्स्ट टॉपिक है वो क्या है, Islam fundamental beliefs and practices हो गया, ये भी मैंने आपको कराया है। Holy Prophet Muhammad Holy Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम at Makkah and Medina. Holy Prophet की जो हमारी प्रॉफिट की जो लाइफ थी मक्का में एंड मदीना में, तो ये दोनों टॉपिक्स भी मैंने आपको कवर कराए हैं बहुत डिटेल में, वो पूरा आंसर है, आप लोग जा कर के वैसे ही याद करके लिख सकते हैं एग्जाम में। सो, कितनी बार सिर्फ ये पूछ लेते हैं, ये जो क्वेश्चंस होते हैं या तो ऐसे पूछ लेंगे discuss the life of Holy Prophet at Makkah, या फिर discuss the life of Holy Prophet at Medina. So इस तरीके से अलग अलग क्वेश्चंस भी आते हैं, या फिर सिर्फ एक क्वेश्चन दे देंगे Holy Prophet discuss the life of Holy Prophet, सिर्फ इतना दे देंगे, तो वहाँ आपको मक्का एंड मदीना दोनों का मेंशन करना होगा। या फिर कितनी बार स्पेसिफाई कर देते हैं कि आपको मक्का का लिखना है या मदीना का लिखना है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की है, ये जाकर देख लीजिएगा Islamic History Series में, एज it is याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे आपको। पायस कैलिफ्स, यस, अब ये पायस कैलिफ्स ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये टॉपिक।
पायस कैलिफ्स, इस पर क्वेश्चन ज़रूर आता है, हर साल क्वेश्चन आता है। अच्छा, ये जो है यहाँ पे इससे भी क्वेश्चन आता है, प्रॉफिट लाइफ एट मक्का या प्रॉफिट लाइफ एट मदीना, ये कंपलसरी क्वेश्चंस हैं यहाँ पे जो मैं बता रही हूँ आपको। पायस कैलिफ्स ये एक अच्छे से ये पढ़ लीजिएगा, ये आपके यहाँ पे टेन मार्क्स, यहाँ पे आपके थर्टी मार्क्स जो हैं आपके पूरे कवर हो जाएंगे, क्योंकि ये कंपलसरी क्वेश्चन है, इसमें ऐसा नहीं होता कि ना आए, ये क्वेश्चन आते ही आते हैं। यहाँ पे पायस कैलिफ हैं, टोटल फोर हमारे पायस कैलिफ हैं, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान एंड हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। सो यहाँ पे जो ये चार पायस कैलिफ हैं हमारे, चारों खलीफा के बारे में मैंने एक स्पेसिफिक वीडियोस में, हज़रत अली का अलग है, हज़रत अबू बकर का अलग है, हज़रत उस्मान का अलग है, तो ये चारों खलीफा जो है हमारे, इनके बारे में, इनकी बायोग्राफी, इनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है एज ए कैलिफ, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मैंने डिस्कस की है। वो पूरा आंसर है वहाँ पे, नोट्स रेडी हैं आपके लिए, आपको सिर्फ जाकर पढ़ना है, याद करना है और लिखना है बस। वहाँ पे सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मैंने आपको करवाई हैं। अब ये ये जो है यहाँ पे आपका क्या हो जाता है, ये आपका हो जाता है पूरे थर्टी मार्क्स, ये आपके कहीं नहीं गए हैं, कहीं भी नहीं, ये कंपलसरी क्वेश्चंस हैं जो आते हैं। Islam fundamental beliefs and practices, ये हंड्रेड परसेंट आता है, हर साल आता है, तो इसमें कोई स्किप करने वाली कोई बात ही नहीं है, ये कंपलसरी टॉपिक है, ये आपको करना ही करना है। अब ये सेकंड टॉपिक जो है ये भी कंपलसरी टॉपिक है, ये इसमें से भी क्वेश्चन आता है, मतलब हर साल आता है, कभी मक्का का पूछते हैं, कभी मदीना का पूछते हैं, या कभी दोनों का पूछ लेते हैं। सो ये क्वेश्चन जो है ये भी कंपलसरी क्वेश्चन है, ये भी कंपलसरी क्वेश्चन है, एंड ये थर्ड जो है ये भी कंपलसरी क्वेश्चन है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ और बहुत अच्छी चीज़ भी जो होती है कि पायस कैलिफ से रिलेटेड क्या होता है, कभी कभी दो क्वेश्चंस दे देते हैं, तो वहाँ आपके ट्वेंटी मार्क्स जो है आराम से कवर हो जाते हैं। जैसे हज़रत अबू बकर का अलग से क्वेश्चन दे देंगे और हज़रत उमर का अलग से क्वेश्चन दे देंगे। तो यहाँ पे अगर आपने पढ़ा है Islamic History Series में, जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स अगर आप लोगों ने पढ़ रखा है तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है कि अगर ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, क्योंकि जो मैंने करवाया है वो एज it is आपको लिख कर आना है याद करके, क्योंकि वहाँ पे पूरे हर एक जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें मेंशन है, वो पूरा आंसर आपके लिए है, बस आपको लर्न करना है और लिखना है जाके पेपर में। तो यहाँ पे क्या होता है कि पायस कैलिफ्स के बारे में कितनी बार दो दो क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। अब चार खलीफा हैं तो उनमें से दो खलीफा के बारे में पूछ लेंगे अलग अलग क्वेश्चन बना के, तो वहाँ आपके क्या हो जाते हैं ट्वेंटी मार्क्स कवर हो जाते हैं, ठीक है, दो क्वेश्चन आपके वहाँ कवर हो जाते हैं, तो यहाँ पे थर्टी और फोर्टी मार्क्स आपके कवर हो जाते हैं, और टोटल जो है कितने सिक्सटी मार्क्स का आपका सब्जेक्टिव पेपर होता है। सो यहाँ पे जो है ये तीनों मैंने आपको बताया कि ये स्किप करने वाली चीज़ है ही नहीं, ये क्या है कंपलसरी क्वेश्चन है, यहाँ पे पूरा क्वेश्चन बना के दिया है आपको, ये कंपलसरी है, ठीक है। अब यहाँ से जो है मैं आपको बताऊँ इस्लाम इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट। अब इस्लाम इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट ये आप पढ़ लीजिएगा, इस पर मैं आपको वीडियो बना दूंगी, अगर चाहिए होगी तो कमेंट में ज़रूर बताएं। इस्लाम इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट, इसके ऊपर अब क्या है कि जैसे इस्लाम कैसे इंडिया में आया, तो ये सारी चीज़ें, थोड़ा सा हिस्ट्री, थोड़ा सा बैकग्राउंड लिखना होता है। अच्छा, ये आंसर के ऊपर मैं आपको डिस्कस करूँगी एक वीडियो में अच्छे से। सो यहाँ पे अभी जो है जो ये कंपलसरी है ये टॉपिक्स आपको कवर करने हैं। ये क्या है, अब ये ऑप्शनल है, अब ज़रूरी नहीं कि हर साल ये क्वेश्चन आ जाए पेपर में कि इस्लाम इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट, इससे रिलेटेड कोई पेपर में आ जाए, पर यहाँ पे जो क्वेश्चन है कंपलसरी वाला मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे यहाँ पे next topic Holy Quran revelation and compilation. अब यहाँ पे जो टॉपिक है Holy Quran revelation and compilation, so ये जो है ये भी टेन मार्क्स में या ट्वेल्व मार्क्स में आ जाता है। सो इस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगी जहाँ आपका ये क्वेश्चन जो है ये कवर हो जाएगा। सो ये जो है ये हमने हज़रत अबू बकर वाले जो हमारी वीडियो है वहाँ पे भी एक टॉपिक बहुत अच्छे से मेंशन किया है, सो वहाँ से भी ये कवर हो सकता है आपका। Then हदीस, हदीस कलेक्शन एंड कंपाइलेशन। तो यहाँ पे जो मैं आपको बताऊँ फोर्थ पॉइंट से एंड ये लास्ट पॉइंट तक जो है ये क्या है, ये ऑप्शनल है कि वो इनमें से कुछ भी दे देते हैं, पर ये जो आपके थर्टी और फोर्टी मार्क्स हैं ये कंपलसरी क्वेश्चन है, ये कभी भी ऐसा नहीं होता कि ना आए। सो ये जो है ये हंड्रेड परसेंट कवर कर लीजिएगा। अब यहाँ पे जो है अब ये है फ़िक़्ह, फ़िक़्ह ओरिजिन एंड डेवलपमेंट, तसव्वुफ़ एंड इंट्रोडक्शन। अब तसव्वुफ़ में ये कुछ मतलब अलग अलग जो सूफ़ी ऑर्डर्स हैं उनके बारे में पूछ लेते हैं या किसी सूफ़ी सेंट के बारे में पूछ लेते हैं, या फिर ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि what is तसव्वुफ़ and its significance, significance of तसव्वुफ़। सो ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें पूछ ली जाती है तसव्वुफ़ में। पर ये जो हैं ये स्टार्टिंग के three Islam fund, Islam fundamental beliefs and practices, ये कंपलसरी क्वेश्चन है। Holy Prophet Muhammad, Holy Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एट मक्का एंड मदीना, ये कंपलसरी क्वेश्चन है। एंड पायस कैलिफ्स के ऊपर दो क्वेश्चन कंपलसरी हैं। सो फोर्टी मार्क्स जो हैं आपके सिर्फ इन तीन पॉइंट से कवर होते हैं बहुत अच्छे से। अब बाकी जो ट्वेंटी मार्क्स है, ट्वेंटी मार्क्स का जो बाकी ट्वेंटी मार्क्स का और थर्टी मार्क्स का जो पेपर है वो इन टॉपिक्स में से कवर होता है। सो ये सारे टॉपिक्स पे भी मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगी, वो आप लोग अच्छे से लर्न करके चले जाइएगा। तो आपके सिक्सटी में से फोर्टी मार्क्स, थर्टी मार्क्स कहीं नहीं गए हैं, बहुत अच्छे मार्क्स आप लोग कवर कर सकते हैं। बस आपको बहुत ध्यान से क्या है पढ़ के जाना है और ये वाला जो टॉपिक है इनमें से कोई भी स्किप नहीं करना है। सो I hope ये आपको सिलेबस पूरा अच्छे से समझ आ गया होगा, पूरी मैंने अच्छे से डिस्कस किया है आपके साथ। एक आंसर राइटिंग के ऊपर मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँगी एक वीडियो में, जहाँ आपको बताऊँगी कि किस तरीके से आपको आंसर्स लिखने हैं। वैसे जो इस्लामिक स्टडीज़ वाले बच्चे हैं, Islamic History Series अगर वो देख रहे हैं मेरी, अगर नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा। और जो पुराने स्टूडेंट्स हैं और वो देख रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको वो जो आंसर्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, जो टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस किए हैं, वो मैंने एज ए आंसर ही लिख करके आप लोगों के साथ डिस्कस किया। आप लोगों को पूरा लर्न करना है और बस एग्जाम में लिख के आ जाना है। वहाँ आपको कुछ चेंजेस नहीं करने, कुछ नहीं करने, कुछ स्किप नहीं करना, कुछ भी स्किप नहीं करना। जो मैंने पढ़ाया है वो सब आपको लिख के आना है। जो स्किप करने वाली चीज़ रहती है वो मैंने आपको वीडियो में बता देती हूँ।
कि ये लाइन स्किप कर सकते हैं, ये लाइन स्किप नहीं कर सकते। सो वहाँ पे आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है, जो करना होगा वो मैंने आपको वीडियो में बताया होगा। वो आपके पास बस क्या है कि आपको मैंने बिल्कुल तैयार करके दिया है आंसर, आपको बस लर्न करना है और एग्ज़ाम में जाकर लिखना है। और इनमें से अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगी तो आप मुझे ज़रूर बताएं। वैसे मैं कोशिश करूँगी कि मैं इन सारे टॉपिक्स को भी कवर कर सकूँ। ये जो ऊपर के तीन टॉपिक्स हैं ये बिल्कुल कवर हो चुके हैं मेरे चैनल पे, मतलब आपके थर्टी टू फोर्टी मार्क्स कहीं नहीं गए। एक, एक इनमें से जो एक रह गया है वो ये पूरा कंप्लीट हो गया है। तौहीद जो आता है वो फंडामेंटल बिलीफ्स में आता है, मैंने आपको बताया। और तौहीद के ऊपर कभी-कभी अलग से क्वेश्चन आ जाता है टेन मार्क्स में। सो टेन मार्क्स में अगर क्वेश्चन आ जाता है तो उसके लिए मैं आपके लिए वो भी वीडियो बना दूंगी, कवर कर दूंगी, तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर टेन मार्क्स में सिर्फ तौहीद पूछ लेते हैं तो वो भी आपका कवर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया, पूरा क्वेश्चन पेपर डिस्कस किया इस्लामिक स्टडीज़ का, आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। मैंने बहुत एफर्ट डाले हैं अपने कि आप लोगों को मैं अच्छे से समझा सकूँ। अगर अभी भी कुछ समझ नहीं आया है तो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताएं। स्टडी से रिगार्डिंग कोई हेल्प चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आप लोगों को किसी और टॉपिक पे किसी और सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर चाहिए या क्वेश्चन पेपर आपको पीडीएफ चाहिए क्वेश्चन पेपर की, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप लोग वीडियो देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते, मुझे समझ नहीं आ रहा। तो बार बार वीडियो देख रहे हैं आप लोग और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं चैनल को, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अभी कुछ टॉपिक Islamic History Series में रह गए हैं जो मुझे कंप्लीट कराने हैं। सो, अगर आपको कोई और सिलेबस चाहिए, कुछ भी पूछना है जामिया के बारे में, अच्छा और एक इंपॉर्टेंट चीज़, जामिया का इस्टेब्लिशमेंट जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अम, मतलब जामिया के जो क्वेश्चंस होते हैं जामिया से रिलेटेड, इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड, कि कब जामिया इस्टेब्लिश हुई है, ये सारी चीज़ें जो उसका हिस्ट्री है, बैकग्राउंड है, तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ज़रूर आता है, कोई एक क्वेश्चन ज़रूर बन जाता है, तो उस पर एक वीडियो बनाई हुई है मैंने, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो आप देख लीजिएगा जाकर। सो यहाँ पे मैंने आपको कोशिश करी है कि मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा पूरा सिलेबस। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।